एक बात बोलूँ आपसे, हमेशा याद रखना, बेहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी चीज़ें बताऊंगी जिसको अगर आपने अपना लिया, आपका थायराइड कभी वापस नहीं आएगा। इस वीडियो में डिटेल में जानकारी पाएंगे कि पांच ऐसे कौन से पॉइंट हैं जिसको अपनाने के बाद थायराइड तो कभी नहीं होने वाला, आपको ये गारंटी है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, जानते हैं वो कौन से ऐसे पांच चीज़ें हैं जिनको हम फूड में अपना लें, जिनको हम अपनी लाइफ में अपना लें और थायराइड को जड़ से ख़त्म करते हैं। चलिए। नमस्कार दोस्तों, Neelam कृष्णा चैनल में स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ सब बहुत स्वस्थ हैं, अपना ध्यान रख रहे हैं, मेरे साथ बहुत ही पॉजिटिव तरीके से आप बने रहते हैं। आज के वीडियो में पांच पॉइंट बता रही हूँ और छठा लास्ट में पॉइंट बताऊंगी जिसको आपको नहीं अपनाना है। अगर आपने सकारात्मक तरीके से इनको अपने लाइफ में उतार लिया, अपने जीवन में उतार लिया, आपको थायराइड तो कभी वापस नहीं आने वाला, ये मैं गारंटी से कह सकती हूँ। पहला पॉइंट, वीट ग्रास। जी हाँ, जिसको हम कहते हैं जो गेहूं होते हैं ना, गेहूं के अगर आप स्प्राउट बना लें, गेहूं आपने देखा होगा हम लोग नवरात्रि में आ, क्या करते हैं, गरबे में, मतलब एक गरबे में हम वीट को उगाते हैं, ठीक है। वीट ग्रास यानी गेहूं के आप नॉर्मल आप मान के चलिए गेहूं का आप स्प्राउट्स बना लीजिए या गेहूं की ग्रास उगा लीजिए, गेहूं किसी भी गमले में डाल के गेहूं को उगा दीजिए, उसकी जो घास निकल के आएगी, उसको लीफ निकल के आएगी उसकी, उसको आप क्या करिए, जूस बना के पी लीजिए। ये थायराइड को जड़ से ख़त्म कर देगा, मैं गारंटी दे रही हूँ। इस चीज़ को अगर आपने लाइफ में कर लिया तो आपकी थायराइड ज़रूर ठीक हो जाएगी। है क्या इस वीट ग्रास में? देखिए थायराइड हमें क्यों होता है? थायराइड हमें होता है किस वजह से? जब हमारी थायराइड ग्लैंड अच्छे से हार्मोन्स को रिलीज नहीं करती है, T three T four hormone का सिक्रेशन ठीक से नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि टी एस एच हार्मोन और पिट्यूटरी ग्लैंड में किसी तरह की कोई गड़बड़ी आ जाती है, या फिर हमारे गले में, हमारी थायराइड ग्लैंड में कोई स्वेलिंग आ जाती है, या फिर हमें आयोडीन की कमी हो जाती है, सेलेनियम की कमी हो जाती है, की वजह से हमारे शरीर में ये सारी निगेटिव चीज़ें जब होना शुरू हो जाती हैं तो थायराइड अच्छे से ये ग्लैंड काम नहीं करती है। सेलेनियम, आयोडीन बहुत इंपॉर्टेंट है, अमीनो एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है थायराइड ग्लैंड ग्लैंड को सही से काम करवाने के लिए, और वीट ग्रास के अंदर ये सारी चीज़ें भरी हुई हैं। वीट ग्रास क्या करता है, देखिए एक बात अच्छे से समझ लीजिएगा, हमारी gland T three T four hormone release करती है। टी फोर यानी थायरॉक्सिन जब हार्मोन रिलीज करती है उसके बाद में ये एक्टिव हार्मोन में कन्वर्ट करती है, जिसको हम टी थ्री कहते हैं। यानी कि थायरॉक्सिन टी फोर हार्मोन को रिलीज करने के बाद इसको कन्वर्ट करना है होता है एक्टिव हार्मोन टी थ्री में, ये कर नहीं पाती है। आप बिलीव नहीं करेंगे, अगर आप गेहूं के स्प्राउट्स खाते हैं, गेहूं की ग्रास का जूस पीते हैं, तो ये ग्लैंड में होने वाली स्वेलिंग को दूर करेगा। ये ग्लैंड में जो टी थ्री में कन्वर्ट नहीं कर पा रहा है थायरॉक्सिन हार्मोन, उसको टी थ्री में कन्वर्ट करने के लिए मदद करेगा। ये सभी काम को लीवर बहुत हेल्प करता है। लीवर गंदा हो जाता है थायराइड होने की वजह से, लीवर बहुत टॉक्सिक भर जाते हैं लीवर में। ये लीवर की क्लीनिंग करेगा, लीवर को सफाई करेगा, लीवर को अच्छे से साफ कर देगा, सारे टॉक्सिक बाहर निकाल देगा। ये वीट ग्रास, आप इसके स्प्राउट्स खा लो, आप इसकी ग्रास का जूस पी लो। आपको स्प्राउट्स इसके बनाने नहीं आते हैं, मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं आपको बना के दिखाऊंगी। इसके स्प्राउट्स बहुत इजी होते हैं, आप इसको अपनी लाइफ में उतारिए। वीट को यानी कि गेहूं को आप स्प्राउट्स बन के खा लिए, पॉसिबल नहीं है उसकी ग्रास बनाना, स्प्राउट्स बना के खा लीजिए। ये लीवर को अमीनो एसिड, लीवर के अच्छे एंजाइम, सेलेनियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम सब कुछ प्रोवाइड कराता है।
लीवर को से
वीट ग्रास लीवर को बहुत स्वस्थ बना देता है, जिससे कि हमारी gland T three T four को टी थ्री में यानी एक्टिव हार्मोन में कन्वर्ट करना शुरू कर देती। अपनी डाइट में मॉर्निंग में अगर आपने इसका जूस पी लिया या फिर इसके स्प्राउट्स खा लिए, आपकी थायराइड जड़ से खत्म। दूसरा पॉइंट मुलैठी। मुलैठी आपके थायराइड को पूरी तरीके से ठीक कर देगी। जो हार्मोन सिक्रेशन कम हो गया है ना, था, थायराइड ग्लैंड कम सिक्रेट कर रही है ना, जिसकी वजह से थायराइड निकल के आ रहा है आपके ब्लड में, आप बिलीव नहीं करेंगे, ये थायराइड के सिक्रेशन को बढ़ा देगी मुलेठी की चाय। किसी भी फॉर्म में मुलेठी ले लीजिए आप, थोड़ा सा उसका टुकड़ा, एक इंच का टुकड़ा मुंह में दबा दबा के आप पी चूस सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, थोड़ा सा मीठा मीठा, एकदम नेचुरल मीठा मीठा लगता है। आप बिलीव नहीं करेंगे, ये मुलेठी आपके थायराइड में होने वाले साइड इफ़ेक्ट, मतलब अल्सर हो जाता है, लीवर ठीक से काम नहीं करता है, ऑर्गन्स ठीक से काम नहीं करते, मेटाबॉलिक आपका ठीक से काम नहीं करता, आप बिलीव नहीं करेंगे, सारी चीज़ों को मुलेठी अच्छे से ठीक कर देती है, पेट के अल्सर को ठीक कर देगी, को ठीक करने की ताकत रखती है ये मुलेठी।
के मेटाबॉलिक।
आप मुलेठी को ज़रूर अपनी थायराइड ठीक करने के लिए ऐड कर लीजिए आज से ही। डेढ़ कप पानी लीजिए, उसमें एक दो इंच टुकड़ा क्रश करके मुलेठी का डालिए, इसकी टी पीजिए। आप इस फॉर्म में ले सकते हैं, आप चाहे तो एक इंच टुकड़ा अपने मुंह में दबा के उसे चबा चबा कर उसकी जूस को चूस सकते हैं। मीठा मीठा थोड़ा सा बहुत ही नेचुरल शुगर की तरह लगता है। आप ज़रूर मुलेठी को अपनाइए और अपनी थायराइड जड़ से ख़त्म करिए।
बहुत फ़ायदेमंद है मुलैठी। मुझे विश्वास है कि अगर आप थायराइड से पीड़ित हैं तो मुलैठी को ज़रूर ऐड करेंगे अपनी डाइट में। नंबर थ्री, फ्लैक्स सीड, अलसी के बीज आपकी थायराइड को जड़ से ख़त्म कर देंगे। जी हाँ, अगर आपने डाइट में ऐड कर ली आपकी थायराइड जड़ से ख़त्म होने वाली है। अलसी के बीज में लिकोपिन एसिड नाम का एक एलिमेंट होता है जो आपकी थायराइड ग्लैंड में होने वाली सूजन को कम करता है। इसके अंदर मैग्नीशियम होता है, इसके अंदर बी कॉम्प्लेक्स का बी सिक्स होता है जो थायराइड से होने वाली प्रॉब्लम्स को दूर करता है। जब थायराइड ग्लैंड में जो स्वेलिंग आती है जब कम हो जाती है फ्लैक्स सीड के खाने से, आप बिलीव नहीं करेंगे, ये थायराइड जो हार्मोन रिलीज नहीं कर पा रही थी, स्वेलिंग जब कम होती है तो रिलीज करना, बैलेंस में हार्मोन्स को रिलीज करना शुरू कर देती है। फ्लैक्स सीड को ज़रूर डाइट में ऐड करिए, आप मेरा विश्वास मानिए, अगर आपने फ्लैक्स सीड को अपनाया, आप मान के चलिए आपने थायराइड को जड़ से ख़त्म कर लिया। लेंगे कैसे? देखिए, आप चाहें तो इसकी एक चम्मच पानी में डाल के रात में डाल दीजिए और अर्ली मॉर्निंग पी लीजिए उस पानी के साथ साथ, तो उन फ्लैक्स सीड्स को भी यानी अलसी के बीज को भी चबा चबा के खा लीजिए। या फिर क्या करिए, एक दो चम्मच को थोड़ा सा रोस्टेड कीजिए इनके सीड्स को और कूट के क्रश करके तब खा लीजिए। याद रखिएगा, फ्लैक्स सीड को आपको खाने के साथ ऐड करके नहीं खाना है, हमेशा खाने और फ्लैक्स सीड खाने के बीच में डिस्टेंस रख लीजिएगा एक दो घंटे का, तब इसको खाइएगा आप। मैं तो बल्कि ये कहूँगी जब भी आप इनसे रिलेटेड जब चीज़ करते हैं तो आप मॉर्निंग में कर लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। मॉर्निंग में कर लेंगे ना तो एक तो सबसे पहले आपने सबसे इम्पॉर्टेंट काम कर लिया और प्लस आपने जब मॉर्निंग में करती हैं तो बहुत अच्छे से वो असर दिखाती हैं। तो फ्लैक्स सीड को आप ज़रूर थायराइड के लिए आजमाइए, इसको एक बार दिन या एक महीने करके देखिए, आपको असर ना आए आप नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा। लेकिन अगर आपको थायराइड है, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि फ्लैक्स सीड आपको ज़रूर फ़ायदा करेगी, क्योंकि मैंने अपना थायराइड इन्हीं सब चीज़ों को अपनाकर ठीक किया है। चौथा, एलोवेरा। जी हाँ, एलोवेरा के बारे में कितनी तारीफें करूं, कमी तो है भाई। स्किन के लिए गजब का चमत्कार काम करता है, आपके बालों के लिए चमत्कारी रूप दिखाता है और आपकी थायराइड में गजब का असर दिखाता है। आपने अगर एलोवेरा को पता है हमारी आयुर्वेदा में क्या कहते हैं? अमरता का पौधा। जी हाँ, अमरता यानी कि अमर बनाने वाली ताकत है इसके अंदर। इस तरह से ये, इस तरह का ये प्लांट है जो आपको अमरता का वरदान दे, दे, दे देता है, आपकी स्किन को, आपके बालों को, आपके शरीर में होने वाली हर एक ऑर्गन्स के लिए ये बड़ा फ़ायदेमंद है। अगर आपने थायराइड अगर आपको है और थायराइड में आपने अगर एलोवेरा का जूस लिया, उसका जो अंदर का पल्प होता है उसको खाया, आपका थायराइड जड़ से ख़त्म होने वाला है। कैसे कर देगा ये? क्योंकि इसके और आठ अमीनो एसिड के कॉम्बिनेशन से ये प्लांट है। आप बिलीव नहीं करेंगे, थायराइड के ग्लैंड में जो टॉक्सिक भर जाते हैं ना, जो बैक्टीरिया वायरस की वजह से भी तो स्वेलिंग हो जाती है ना हमारी थायराइड ग्लैंड में, उसको ये डिटॉक्सीफाई करता है। ये थायराइड ग्लैंड में जो जहरीले पदार्थ हैं, जो अननेसेसरी चीज़ें जो हमारी ग्लैंड में जकड़ चुकी हैं, उनको ये दूर करता है, पूरी ग्लैंड को एकदम साफ सुथरा बना देता है। क्या एलोवेरा, एलोवेरा का पल्प सीधे क्या कीजिए, अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो वहाँ मैं आपसे ज़रूर कहूँगी कोई प्लांट लगाएं या ना लगाएं, कोई फ्लावर का प्लांट लगाएं ना लगाएं, एलोवेरा का प्लांट ज़रूर लगा दीजिए। ये आपके मेरे वीडियो के साथ बने रहेंगे ना तो आप पाएंगे कि एलोवेरा से आपकी स्किन गजब की हो गई है, बाल आपके चमकने लगे हैं और थायराइड तो रहेगा ही नहीं। अगर एलोवेरा का पल्प अगर आपने खाया, आप बिलीव कर पाएंगे कि थायराइड जड़ से ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये डिटॉक्सीफाई कर देगा। अगर हम किसी की सफाई बहुत अच्छे से कर दें तो उसमें गंदगी कहीं नज़र आती है, वो चमकती है ना, सेम यही ग्लैंड के साथ ये एलोवेरा करता है। इसमें मिनरल्स हैं, इसमें विटामिन्स हैं, ये पूरी तरीके से इसका पल्प जादू जैसा काम करता है थायराइड में। आपको करना क्या है, या तो ताज़ी लीफ तोड़ लीजिए और उसके अंदर के पल्प को स्पून की हेल्प से निकाल के आप खा सकते हैं अर्ली मॉर्निंग। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो एलोवेरा का जूस मंगा लीजिए, कोल्ड प्रेस्ड किया हुआ किसी भी अच्छी ब्रांड का मंगा के आप उस जूस को भी पी सकते हैं, बड़ा ही असरदार है। अगर आपको सच में थायराइड है तो एलोवेरा को अवॉइड मत करिए, बिल्कुल बिल्कुल हाईली रिकमेंडेड है कि आप ज़रूर फॉलो करिए। इसके अलावा पांचवें पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो पांचवा है अखरोट। अखरोट बहुत अच्छा है किसमें, आपकी थायराइड को ठीक करने में, चाहे वो आपको हाइपोथायराइज्म हो चाहे वो आपको हाइपरथायराइज्म हो, दोनों तरह की थायराइड को ये जड़ से ख़त्म कर देगा अखरोट। अखरोट में भी सेलेनियम होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी ग्लैंड में। जब इसकी कमी होती है, हमारे शरीर में इसकी कमी होती है, आयोडीन सेलेनियम की जब कमी होती है तो थायराइड ग्रंथि ठीक से काम नहीं करती है, वो T three T four hormone को अच्छे से रिलीज़ नहीं कर पाती है। और अखरोट खाने से सेलेनियम मिलता है, अखरोट खाने से आपको भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम, जिंक सब कुछ अच्छे से मिल जाता है, जिससे कि थायराइड ग्रंथि अच्छे से हार्मोन को सिक्रीट कर पाती है। ये पांच पॉइंट अगर आपने अपना लिए, इनमें से किसी एक पॉइंट को भी अगर आपने शिद्दत से कर लिया ना, मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि आपकी थायराइड जड़ से ख़त्म होने वाली है। इन पांच पॉइंट में से किसी भी एक को बड़ी पॉजिटिव, बड़ी शिद्दत और बहुत ही सकारात्मक तरीके से फॉलो कीजिए। और जब आप इक्कीस या एक महीने तक करके देखिए और रिजल्ट जब आ जाए ना तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ मैंने अलसी के बीज खाए तो मेरा थायराइड ठीक हो गया। आपकी मेडिसिन छूटने वाली है, थायराइड की मेडिसिन सालों से जीवन भर के लिए कहते हैं ना डॉक्टर, जीवन भर आपकी थायराइड की गोली चलने वाली है, अब नहीं। आप पाँच में से किसी एक पॉइंट को भी सकारात्मक तरीके से ले लीजिए। वैसे तो ये सारी चीज़ें इतनी नेचुरल हैं, इतनी अच्छी हैं कि इनके कोई कभी भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर पांचों को भी आप फॉलो कर लेंगी ना तो गजब ही होने वाला है, थायराइड की गोली जड़ से छूटने वाली है। प्लीज़ इस वीडियो में जो भी मैंने बातें बताई हैं ध्यान से उन्हें फॉलो कीजिए और कुछ भी अगर समझ में ना आया हो मुझे कमेंट नीचे कर दीजिएगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक किए बगैर मत जाइएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, क्योंकि इस चैनल पे स्किन, हेयर केयर और टोटल हेल्थ से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैं देती हूँ। वीडियो पसंद आया तो please subscribe and bell icon को प्रेस कर दीजिएगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और खूब शेयर कीजिए। लास्ट में एक पॉइंट बताना भूल गई, छठे पॉइंट में ये है कि आपको थायराइड अगर चल रहा है आपका और मेडिसिन भी खा रही हैं और ये सारे जो मैंने आपको पांच पॉइंट बताए हैं ठीक करने की प्रोसेस में लग गई हैं, तो प्लीज़ आप बाहर की तली भुनी चीज़ों को मत इंटेक करिएगा, क्योंकि आपके थायराइड ग्लैंड एक तरीके से स्वेलिंग होने की वजह से या इन्फेक्शन होने की वजह से वो सही से हार्मोन्स रिलीज़ नहीं कर पा रही है। इसलिए बाहर से कोई भी ट्रांसफैट, बेकरी प्रोडक्ट या फिर जितनी भी बाहर की बनी हुई चीज़ें, मीठा, ये सारी चीज़ें ज़्यादा इंटेक मत करिएगा, जिससे कि वो इन्फेक्शन फैले ना, बढ़े ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी ये पांच पॉइंट तो हैं ही सारे इंपॉर्टेंट। होप ये वीडियो पसंद आया है, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.